क्या हुआ, अभिज्ञानशाकुंतलम् से संबंधित क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं कहीं पे भी? डोंट वरी, जो कहीं नहीं मिलता वो यहाँ मिलेगा। हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sanskritpoint पर। आज हम करने वाले हैं अभिज्ञानशाकुंतलम् के चतुर्थ अंक का महत्व। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। देखिए किस प्रकार लिखेंगे, आपसे क्वेश्चन BA MA कहीं पे भी पूछ सकते हैं कि अभिज्ञानशाकुंतलम् के चतुर्थ अंक का महत्व लिखिए, तो आपको कैसे लिखना है। स्टार्टिंग आप चाहे तो ऐसे कर सकते हैं कि कालिदास का थोड़ा सा परिचय दे सकते हैं, नहीं तो आप अभिज्ञानशाकुंतलम् का थोड़ा सा परिचय दे सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट जो हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। किस तरह से कि साहित्य शास्त्रियों ने काव्य को दो रूपों में विभक्त किया है। दो रूप कौन से हैं? श्रव्य काव्य एवं दृश्य काव्य। नाटक दृश्य काव्य विधा की श्रेष्ठ कृति माना गया है। नाटकांत कवित्वम अर्थात कवित्व अर्थात कवि का जो अंत है वो क्या होता है? नाटक होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या लिखेंगे। महाकवि कालिदास कृत अभिज्ञानशाकुंतलम् नाटक का नाम आते ही समस्त हृदयों के मानस पटल पर यह बात सहज ही आ जाती है। मानस पटल मीन्स इमेजिनेशन, या फिर हम कहेंगे अम, जैसे अगर आपको मैं कहूँ सेब तो आपके मानस पटल पर एप्पल आ रहा होगा, वही तो वही है। मानस पटल पर कौन सी बात आ जाती है? अगर आप ऐसे सूक्तियां और उदाहरण के रूप में श्लोक डालेंगे तो आपको डेफिनेटली मार्क्स अच्छे मिलेंगे। ठीक है, चलिए क्या है, काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र तत्रापि च शकुंतला तत्रापि च चतुर्थो अंक तत्र श्लोक चातुष्टयम। कहने का क्या तात्पर्य कि काव्यों में जो है वो नाटक रम्य है, काव्येषु काव्यों में नाटक रम्य है और उनमें भी शकुंतला अत्यधिक रमणीय है। तत्रापि च, और उस शकुंतला के भी जो चार अंक हैं वो उसका क्या है, चतुर्थ अंक के चार श्लोक महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, अर्थात वो बहुत ही सुंदर है। अगर आपको श्लोक याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा मार्क्स चाहिए तो आपको थोड़ा सा समथिंग डिफरेंट काम करना पड़ेगा, तभी आपके मार्क्स अच्छे आ पाएंगे। आगे देखते हैं, चलिए थोड़ा सा आगे क्या लिखेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन है तो हमें थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा। क्या आगे है, वस्तुतः समस्त मनीषियों ने एक स्वर में अभिज्ञानशाकुंतलम् के चतुर्थ अंक की श्रेष्ठता स्वीकार की है। इस अंक में दो दृश्य हैं। प्रथम दृश्य विष्कम्भक के रूप में हमारे समक्ष आता है। विष्कम्भक कहाँ आता है? दुर्वासा ऋषि का जो श्राप है, जिसमें प्रसिद्ध दुर्वासा श्राप का उल्लेख है, जो नाटक का केंद्र बिंदु है तथा जिसके चारों ओर संपूर्ण कथावस्तु घूमती है। प्रारंभ में ही अनसुईया तथा प्रियंवदा का पुष्प चयन होना, महर्षि दुर्वासा का आगमन एवं अनन्य मना अर्थात क्या है, अम, विचित्र, अर्थात कहीं हम कहेंगे कि हमारा मन कहीं और है, इस रूप में कौन बैठी थी, शकुंतला द्वारा उनका स्वागत न करना, श्राप देकर जाते समय महर्षि को अनुनय विनय करके सखियों द्वारा प्रसन्न करना तथा श्राप प्रभाव में संशोधन व सखियों द्वारा इस रहस्य के गोपन की नाट्य वस्तु के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है। ये अगर हम देखें तो आप इसका हेडिंग डाल सकते हैं, संक्षेप में चतुर्थ अंक का सार। ठीक है, क्योंकि हमसे पूछी गई है चतुर्थ अंक की विशेषता तो हम पूरा सारांश नहीं लिख सकते हैं, लेकिन हम एक हेडिंग में पहले सारांश लिख देते हैं, उसके बाद हम चतुर्थ अंक की विशेषता लिखेंगे। ठीक है, कालिदास के द्वारा कल्पित दुर्वासा श्राप पूर्णतः सफल प्रयोग है। ये आपको ध्यान भी होना चाहिए, जो कालिदास के द्वारा इन्होंने दुर्वासा श्राप दिखाया है वो मूल कथा में वर्णित नहीं है, वो उन्होंने अपनी क्या बताई है, अपनी एक इमेजिनेशन प्रस्तुत की है। ठीक है, क्योंकि यह नायक के चरित्र को उज्जवल बना देता है और वह शकुंतला प्रत्याख्यान के नैतिक उत्तरदायित्व से बच जाता है। अर्थात अगर बिना भूले ही वो शकुंतला को नहीं अपनाएगा तो फिर क्या है, वो नायक सफल नायक के नहीं कहलाएगा। चलिए अब थोड़ा सा देखते हैं, अगर आप बिल्कुल बुकिश लिखेंगे तो मार्क्स सबको एक ही मिलते हैं, एक ही बुक सबके पास होती है लेकिन मार्क्स सबके अलग-अलग आते हैं, तो अलग-अलग लिखना है तो आपको थोड़ा सा डिफरेंट करना पड़ेगा। चलिए अब देखते हैं चतुर्थ अंक का महत्व। पहले हमने थोड़ा सा लिख दिया चतुर्थ अंक का सारांश संक्षिप्त में, अब हम डालेंगे बीच में बड़ा बड़ा हेडिंग चतुर्थ अंक का महत्व। उसे कैसे लिखेंगे? चतुर्थ अंक के महत्व में आप क्या कीजिएगा, पहले आप चतुर्थ अंक ऊपर जो हमने लिखा है, चाहे तो आप डायरेक्ट वो भी लिख सकते हैं, जो हमने सार लिखा है उसमें बीच में डाल दीजिएगा कालिदासस्य सर्व स्वभा स्वामी स्व अभिज्ञान शाकुंतलम तत्रापि च चतुर्थ अंक यत्र याति शकुंतलाः। जो श्लोक होते हैं वो आपके मार्क्स दिलाने में हेल्पफुल होते हैं, तो इसलिए आपको याद रखना है। आप मेन इंपॉर्टेंट श्लोक याद रखिएगा, बाकी की जो हेडिंग है वो तो हो ही जाएंगी, बीच का हम लिख ही देते हैं, श्लोक नहीं आ पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट श्लोक है, नेक्स्ट डालेंगे हम दूसरी हेडिंग चतुर्थ अंक की संक्षिप्त कथा। संक्षिप्त कथा में आप वो डालिएगा जो हमने अभी संक्षिप्त कथा पढ़ी है ऊपर, उसको लिखिएगा और उसमें आप बीच में डालिएगा कि ये प्रियंवदा की उक्ति है, न तादृशा आकृति विशेषा गुण विरोधिनो भवन्ति, अर्थात क्या तादृशा इस प्रकार की आकृति वाले गुण विरोधिनो नहीं होते। अर्थात वो किसके लिए कह रही है, दुष्यंत के लिए कह रही है कि न तादृशा आकृति विशेषा गुण विरोधिनो भवन्ति। ऐसी आप अन्य डालिएगा कि चतुर्थ अंक के महत्व में प्रियंवदा का जो क्या है कथन है, कथोपकथन है, बहुत ही उचित है। चतुर्थ अंक में सुंदर उक्तियों का प्रयोग किया गया है, जिसका वर्णन यहाँ इस प्रकार है कि प्रियंवदा कहती है को नामोष्टके नवमालिका सिंचति, अर्थात कौन नई मालिका को शकुंतला के रूप में जो नई मालिका है उसको गर्म जल से सींचता है। इन प्रस्तुत सूक्तियों से हमें ज्ञात होता है कि अभिज्ञान शाकुंतलम का जो क्या है भाषागत शैली है या फिर जो रचना है और जो क्या है हमारा वाक्य है, कथोपकथन है, वो कितना उत्तम है। ठीक है, महर्षि इसी प्रकार से महर्षि कण्व के द्वारा कही गई नैतिक और लोकाचार से संपूर्ण वार्ता, कैसे ययातिर शर्मिष्ठा भ्रतुर बहुमता भव। अपने क्या है, अपनी पुत्री के प्रति पिता का प्रेम, जो हमारे सामाजिक ये कुछ दायित्व होते हैं कि पिता का पुत्री के प्रति प्रेम या पुत्री का पिता के प्रति प्रेम, तो उसमें ही महर्षि कण्व का अपनी पुत्री को क्या है, आशीर्वाद के रूप में वरदान देना कि जिस प्रकार ययाति को शर्मिष्ठा, उसी प्रकार तुम भी अपने पति को प्यारी हो। ठीक है, इस प्रकार से आप लिख सकते सकते हैं। आगे, आगे देखते हैं, आप फिर आगे डालेंगे चतुर्थ अंक में कालिदास की मौलिकता। मौलिकता अर्थात उन्होंने क्या मौलिकता अर्थात डिफरेंटता दिखाई है, मौलिक जो मौलिक है वो कुछ इस इसमें आप लिख सकते हैं कि चतुर्थ अंक में क्या है कि जो ये हम इसमें भी लिख सकते हैं कि पिता का पुत्री के प्रति प्रेम या फिर सखियों का अपनी सखी के प्रति प्रेम। शकुंतला घर जा रही है तो जो एक पिता अपनी पुत्री को क्या देते हैं, उपदेश देते हैं या फिर उसको थोड़ी सी नैतिकतापूर्ण बातें बताते हैं, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि वो ये ये सब हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, आगे आप हेडिंग डाल सकते हैं कि चतुर्थ अंक की प्रमुख विशेषताएं। ये आप स्किप कीजिएगा, चाहे तो आप डायरेक्ट डालिएगा कि चतुर्थ अंक शकुंतला के चरित्र को उभारने का कलापूर्ण प्रयास। चतुर्थ अंक में शकुंतला के चरित्र को उभारने का कलापूर्ण प्रयास। इसमें आप लिखिएगा कि शकुंतला के चरित्र में उन्होंने उसको प्रकृति प्रेमी बताया है और क्या अपने पिता के प्रति क्या बताया है, अम, क्या है, स्नेह से पूर्ण बताया है। और उसमें आप है एक जब लिखेंगे कि शकुंतला प्रकृति प्रेमी है, अर्थात वो अपनी, वो प्रकृति को बिल्कुल किसकी तरह, मानव की तरह क्या करती है, देखती है या उसके साथ व्यवहार करती है, तब आप डालिएगा। उदाहरणार्थ हम इस प्रकार देख सकते हैं कि पातुम न प्रथमम व्यवस्यति जलम युष्मा स्वपितेषु या न दत्ते प्रियमन्नापि भवताम स्नेहेन या पल्लवम। अगर आपको श्लोक याद करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं, डायरेक्ट आप इसकी हिंदी लिख सकते हैं वहाँ पे, बट याद रखिएगा अगर आप श्लोक लिखेंगे तो आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। ठीक है, मार्क्स अच्छे लाने हैं तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। क्या है, पातुम न प्रथमम व्यवस्यति जलम, समझ लीजिए, समझेंगे तो आपको याद रहेगा। अर्थात पहले पानी देने से पहले खुद नहीं पीती थी, और क्या युष्मा स्वपितेषु या अर्थात अपने आप नहीं पानी पीती थी, पहले पेड़ों को पानी देती थी। ना दत्ते प्रियमणनापि अर्थात जिसको अलंकार प्रिय थे उसके बावजूद भी वो क्या उनके पल्लव थे जो अर्थात फूल थे, वो फूल को उतार के पहले सोने के अलंकार नहीं होते थे, क्या थे, फूल को हम गहने जो पुष्प कुसुम कुसुम और पुष्प थे उन्हीं से अपने गहने निर्मित करते थे। तो वो प्रिय होने के बावजूद भी, अलंकार प्रिय होने के बावजूद भी स्नेह पूर्ण वो जो पल्लव थे उनको नहीं तोड़ती थी। ठीक है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। चाहे अगर आपको दो लाइनें नहीं याद हो रही है, आप सिर्फ ऊपर वाली एक लिख दीजिए, पातुम न प्रथमम व्यवस्थिति जलम युष्मा स्वपितेषु या, बस इतनी, कोमा कोमा कर दीजिएगा इस प्रकार, उदाहरणार्थ इस प्रकार है।
आगे देखते हैं, आगे हम हेडिंग डालेंगे पितृ स्नेह और वात्सल्य का संगम। पितृ स्नेह है, पिता को प्रेम करती है और वात्सल्य पिता उसको प्रेम करते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे जैसे कि उदाहरणार्थ हम देख सकते हैं क्या है यह, यास्तज्ञ यस्य त्यज्ञ शकुंतलेति हृदयम संस्पृष्टमुत्कंठाय, अर्थात क्या कह रहे हैं, कंठ स्तंभित वाष्प वृत्ति कलिषु चिंत जड़म दर्शनम, अर्थात उनके क्या है, यस्याद्य अद्य आज यह शकुंतला अपने पति के घर चली जाएगी। हृदय की जो उत्कंठा है वो किस प्रकार हो रही है, जो गला है वो आंसुओं की वृत्ति रोकने में उत्कंठित हो गया है, कंठ उत्कंठित हो गया है, वाष्प वृत्ति, जो वाष्प की वृत्ति रोक, रोकने के लिए वो क्या हो गया है, उत्कंठित हो गया। जब हम रोते हैं तो हमारा गला थोड़ा सा कठिन कठिन हो जाता है ना, तो वही कह रहे हैं। और जो दर्शन है, आंखें हैं जो, वो हमारी जड़ गई हैं, अर्थात एक ही तरह, एक ही, जब कोई इंसान जाने वाला होता है तो हम ना चाहते हुए भी इधर उधर को छोड़कर उसी को देखते हैं, तो वही कह रहे हैं वो कि इस, इस जो प्रस्तुत प्रस्तुत श्लोक है उसके माध्यम से पता चलता है कि चतुर्थ अंक में कालिदास ने कितने उत्तम तरीके से पिता का अपनी पुत्री के प्रति प्रेम क्या क्या वर्णित किया है। ठीक है, आगे लिख सकते हैं कि तात कदाना खलु, आगे देखिए, आगे देखते हैं कि तात कदाना खलु भूय भूय तपोवन प्रेक्ष्यसि, अर्थात कह रहे हैं कि तात पिता, जब मैं कभी यहाँ से नहीं गई हूँ, आप मुझे कहाँ तपोवन से बाहर भेजने लग रहे हैं। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे शकुंतला का अपने पिता के प्रति प्रेम है। ऊपर था वो क्या था, शकु पिता का शकुंतला के प्रति प्रेम, और अब कह रहे हैं वो शकुंतला का पिता के प्रति प्रेम। ओके, यहाँ आप ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग आती है हमारी द्वंद्वात्मक भावों का चित्रण। आप इसको थोड़ा सा बड़ा करना है, वो आप पर डिपेंड करता है कि आपका क्वेश्चन कितने नंबर का है। अगर आपका क्वेश्चन दो नंबर का है तो छोटा लिखिए, दस नंबर का है तो बड़ा लिखिए, और M.A. लेवल में पंद्रह नंबर का है तो और बड़ा लिखना पड़ेगा। तो उसी पर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि चतुर्थ अंक में द्वंद्वात्मक भावों का चित्रण। द्वंद्वात्मक भावों का चित्रण हमें इस प्रकार देखने को मिलता है कि जिस प्रकार उन्होंने प्रकृति को बहुत ही अच्छे तरीके से द्वंद्वात्मक वर्णन किया है। आप इसमें श्लोक डाल सकते हैं, याति एक तो अस्त शिक्रम पतिरो पतिरो औषधीनाम मा विष्कृतो अरुणपुर सरह एक तो अर्क तेजोद्वयस्य युगपद्व्यसनोद्भ्याम। याद है आपको ये श्लोक? बुक आपके पास है तो आपको डेफिनेटली पता होगा ये वाला श्लोक कहाँ है, जिसमें वो कह रहे हैं कि एक ओर से तो नहीं, तो अगर आपको श्लोक नहीं याद हो पा रहा है तो आप लिखिएगा द्वंद्वात्मक वर्णन इतना उत्तम किया है, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं, और फिर ब्लैक में लिखिएगा नीचे करके इन्वर्टेड कोमाज में कि एक ओर से औषधियों के पति सूर्य जो है अस्त होने जा रहे हैं, चंद्रमा सॉरी, एक ओर से औषधियों के पति चंद्रमा अस्त हो रहे हैं और दूसरे ओर से अरुण को आगे किए हुए, अर्थात जिनका सारथी अरुण है उसको आगे किए हुए सूर्य उदित हो रहे हैं। ये दोनों तेजोद्वयस्य अर्थात दोनों की अस्त होने का और उदय होना इस प्रकार वर्णित हो रहा है जैसे कि वो लोक जो संसार है उसको सुख और दुख के दो भागों में विभक्त कर रहे हों। ठीक है, इस तरह से आपको श्लोक नहीं याद हो रहा है, कोई बात नहीं, स्किप कर दीजिए, बहुत सारे श्लोक हो जाएंगे अगर हम ऐसे देखेंगे तो आप सिर्फ हिंदी लिखिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। आप इसको इस प्रकार लिखिएगा कि चतुर्थ अंक का जो वातावरण है वह पूर्ण करुणा से भरा हुआ है, अर्थात हम कह सकते हैं कि इसमें पिता का पुत्री के प्रति प्रेम बहुत ही उत्तम है। यही नहीं, जब शकुंतला अपने पति के घर जा रही है तो दोनों सखियां उससे कहती हैं कि हमने कभी अलंकार नहीं पहने हैं, परंतु हम चित्र में देख करके तुम्हें अलंकार पहनाएंगे। यही नहीं, इसी के साथ साथ शकुंतला भी उनको कहती है कि जब मैं पति घर चली जाऊंगी तो मुझे वहां पर कौन इतने अच्छे, इतने उत्तम तरीके से मेरा आ, क्या करेगा, सौंदर्य करेगा, अर्थात मुझे सजाएगा। जो तुम मुझे सजा रही हो कुसुमों से, मुझे और कौन सजाएगा। तो ये क्या है, यहाँ पर करुणा भाव जो है वो प्रफुल्लित होते हैं। इसी के अलावा जब शकुंतला पति के घर जा रही है तो मार्ग में एक जो मृग है वो शकुंतला को रोकने का, उसके मार्ग में आ जाता है, उसको रोकने का प्रयास करता है, जिससे यहाँ पर शकुंतला का पशुओं के प्रति प्रेम भी जो है वो प्रकट होता है। और जो ये ये सब जो है हमारे भावपूर्ण वातावरण को प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है प्रकृति का पात्र के रूप में चित्रण। आप देखिए सब जो हेडिंग्स हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। करुणापूर्ण वातावरण में आ जाएगा सखियों का, और यहाँ पर देखा जाए तो प्रकृति का पात्र के रूप में चित्रण, तो जो हमने ऊपर श्लोक लिखा था कौन से वाला कि एक तरफ से औषधियों के पति वो निकल रहे हैं, चंद्रमा, औषधियों के पति चंद्रमा अस्त हो रहे हैं और दूसरी तरफ से सूर्य उदित हो रहे हैं। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि प्रकृति का पात्र के रूप में चित्रण उन्होंने इस प्रकार किया है कि वन देवताओं से शकुंतला को जाते समय महर्षि कश्यप कहते हैं कि आज शकुंतला पति घर जा रही है, आप सब जो वन देवता हैं वो शकुंतला को पति घर जाने की अनुमति प्रदान करें। और वो जो वन देवता है वो भी कोयल की आवाज को अपना प्रत्युत्तर बता बनाते हैं और कहते हैं कि जो शकुंतला का जो मार्ग है वो शांत और अनुकूल पवन से और कल्याणकारी मार्ग होगा। तो इस प्रकार से उन्होंने प्रकृति को एक पात्र के रूप में चित्रित किया है, ठीक है। आगे देखते हैं। हम्म, आप ये भी लिख सकते हैं, देखिए ये वाला श्लोक भी अच्छा है प्रकृति के रूप में अगर आपको लिखना हो कि क्षोमम किंचिदिंदु पांडु तरुणा मांगल्यम आविष्कृतम निश्च्युतश्च चरणोपभोग सुलभो लाक्षा रस किंचित है। बड़ा हो रहा है तो आप सिर्फ ये दो लाइन लिखिएगा, नहीं याद हो पाएगा कोई बात नहीं, अगर आपको याद हो पा रहा है दो लाइन लिखिएगा, अगर पूरा याद हो जाए तो अच्छी बात है। अन्ये भो अन्येभ्यो वन देवता करतलैर पर्व भागोत्थै दत्ता न भरणानी तत् किसल्योद्भेद प्रतिद्वंदी भी। ऊपर का देखिए, इसको आप हिंदी में भी नीचे डिस्क्राइब किए, अर्थात यहाँ पर महाकवि कालिदास का कहने का तात्पर्य है कि क्षोमम किंचित इंदु पाणु तरुणा मांगल्यम आविष्कृतम, अर्थात जो पेड़ हैं उन्होंने क्या है, उजले हुए वस्त्र क्या दिए, आविष्कृत, अर्थात शकुंतला को प्रदान किए। जो है ऋषि कुमार लेने गए थे तो उन्होंने ऋषि कुमार को और पैरों में लगाने वाला लाक्षा रस भी दिया। सुलभ, सुलभ सुंदर, अर्थात सुलभ आराम से प्रदान होने वाला, पैरों में लगाने वाला लाक्षा रस भी दिया। और जो वन देवता है उन्होंने मानो जो उनकी टहनियां थी निकली हुई करतले, उन्होंने हाथों से ये सब उनको क्या किया, प्रदान किया। तो आप इस श्लोक को भी डाल सकते हो, नहीं तो आप डायरेक्ट इसका हिंदी अनुवाद भी लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, लोक व्यवहार का उत्तम उदाहरण। लोक व्यवहार का उत्तम उदाहरण चतुर्थ अंक की विशेषता इस प्रकार से है कि जब शकुंतला अपने पति घर जा रही है तो महर्षि महर्षि काश्यप उसको पिता के रूप में लोकाचार के उपदेश देते हैं, अर्थात वह कहते हैं कि अपनी जो सपत्नी है, अर्थात तुम्हारे साथ की जो रानियां होंगी उनके साथ सखियों जैसा और प्रिय सखी जैसा व्यवहार करना, बड़ों की आज्ञा का उल्लंघन मत करना, पति के प्रतिकूल कभी मत होना, हमेशा उसके अनुकूल ही रहना, क्रोधित होने पर भी अपना संयम मत खोना और बड़ों के साथ दुर्व्यवहार मत करना। इससे विपरीत जो स्त्रियां होती हैं वह दोनों कुलों के लिए मनोव्यथा का कारण होती है। इस माध्यम से लोका लोक व्यवहार यहाँ पर बहुत ही उत्तम प्रदर्शित होता है। अन्यथा आप एक और लिख सकते हैं, इसी के अन्य एक और, इसी, इसी के साथ साथ एक अन्य है कि महर्षि कश्यप कहते हैं कि तुम जा रही हो, इसके अलावा जो वधू पक्ष है उसका कहना उचित नहीं है, अर्थात वधू पक्ष को बस इतना ही कहना चाहिए, इसके अलावा उनका अन्य कहना उचित नहीं है। इस प्रकार से ज्ञात होता है कि महर्षि कश्यप माना कि तपोवन के वासी हैं, अर्थात वह एक महर्षि है, उसके बावजूद भी उन्हें लोक व्यवहार का ज्ञान है। और मैं जो कालिदास हैं उन्होंने लोकाचार को चतुर्थ अंक में बहुत ही उत्तम रूप से परिणित किया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आप, भारतीय संस्कृति का उज्जवल चित्र। अगर आपको लग रहा है आपके अनुसार क्वेश्चन बड़ा हो रहा है, मैं आपको फिर रिपीट कर देती हूँ, आप क्वेश्चन की हेडिंग्स हटा सकते हैं जहां आपको एक्स्ट्रा लगे। ठीक है, भारतीय संस्कृति का उज्जवल चरित्र। संस्कृति का उज्जवल चरित्र में आप देख सकते हैं कि संस्कृति, भारतीय संस्कृति इससे परिणित होती है कि आज भी हमारी भारतीय संस्कृति में यही है कि जब बेटी की विदाई हो जाती है तो पिता जो है उसको पति घर भेज देते हैं, विदाई हो गई, शादी के बाद पुत्री पति घर जाती है। इसी प्रकार उन्होंने भारतीय संस्कृति को वहां पर भी चतुर्थ अंक में वर्णित किया है कि शकुंतला का गांधर्व विवाह हो चुका है तो जो कश्यप है, महर्षि महर्षि काश्यप है, वो शकुंतला को पति घर भेज रहे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, आगे है श्लोक चातुष्टय। मेन इंपॉर्टेंट हेडिंग है, आप कोई सी भी स्किप कीजिएगा, इसको जरूर लिखिएगा। ठीक है, देखिए क्या कह रहे हैं कि श्लोक चातुष्टय, जो विद्वान है, विद्वानों ने अभिज्ञानशाकुंतलम् के चतुर्थ अंक को नहीं अपितु उसमें वर्णित चार श्लोकों को विशेष स्थान दिया है, जो उसकी महत्वता को और अधिक बढ़ा देती हैं। वो कौन से हैं? यस्य त्यग शकुंतलेति, ये है आज शकुंतला पति घर चली जाएगी, वो वाला है ये। दूसरा देखिए, चारों श्लोक याद करने थोड़े से कठिन होंगे, इसीलिए आप सिर्फ डायरेक्ट ऐसे लिख के और ऐसे डॉट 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 कर दीजिएगा। और दूसरा फिर पातुम न प्रथमम व्यवस्यति, जो श्लो शकुंतला है वो पहले पानी पिए बिना अब पानी नहीं पीती थी, अर्थात पहले पौधों को पानी दिए बिना पानी नहीं पीती थी। और तीसरा आसमान साधु विचिंतयन्ति, अर्थात हम जो साधु हैं वो जब साधुओं को इतना बुरा लग रहा है तो आगे उनको कितना बुरा लगेगा। तो इस प्रकार से ये सबका स्टार्टिंग है। शुश्रूषस्य गुरुना, अर्थात यहाँ इसके माध्यम से जो महर्षि कश्यप हैं वो शकुंतला को क्या उपदेश दे रहे हैं कि शिष्यस्य गुरुना, अर्थात जो गुरु अर्थात जो बड़े हैं उनके साथ में क्या उनकी सेवा करना, उनके साथ अच्छा व्यवहार करना। ये चारों श्लोक जो है वो चतुर्थ अंक के महत्वपूर्ण चार श्लोक हैं। इनको चतुष्टयम अर्थात चतुर्थ अंक का उत्तम जो चित्रण है वो कहा जाता है। उसके बाद आप निष्कर्ष लिख सकते हैं। निष्कर्ष में आप लिख सकते हैं इस प्रकार से हम कह सकते हैं चतुर्थ अंक अभिज्ञानशाकुंतलम् का बहुत ही क्या है रमणीय है। और चतुर्थ अंक में न केवल यही उपरोक्त, न केवल उपरोक्त विशेषताएं अपितु इसमें अन्य भी अनेक विशेषताएं वर्णित हैं। इस प्रकार से आप अपने क्वेश्चन का एंड कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी परेशानी तो आप निसंकोच नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं। अभिज्ञानशाकुंतलम् से संबंधित और क्वेश्चन देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा। और चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।